अब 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 जैसा कि आप लोग फ़ेख रहे हैं पदाधिकारियों की निक्ति की गई है और इसमें जानेंगे फाइनल मेरिट लिस्ट और जॉइनिंग लेटर के बारे में क्या जो है कब तक आएगा कैसे आएगा उसके बारे में पूरी जानकालिक देने वा इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे रिक्वेश्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आकान को प्रेस कर दे ताकि बिहार गवर्मेंट जोब से रिलेटेट पलपल की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे वीडियो आपको अच्छा लगे तो तुरंत लाइ टेट है नहीं तो को भी प्रीवर जर रता है जिस तरह भी अपडेट होता है law Л्+. तो ॆज यहां पर देखने को मिल रहा है तो यहां पर फूड़ी सी जानकारी आई है तो इसे स्क्रोल करके नीचे आना है सबसे पहले नीचे स्क्रोल करके आईएगा इस तरह स्क्रोल डॉन करके आना है और नीचे और थोड़ा सा और स्क्रोल डॉन करके नीचे चले आना होगा नीचे आने के बाद यहां पर देख सकते हैं फ्रेंड्स इस तरह स्कोल्ड डॉन करके नीचे आना है और यहां पर आप लोग देख लिए पेज नमबर 12 12 पेज नमबर में इसे राइट साइट दाहिने तरफ में देख सकते हैं आप इसे जूम कर लेते हैं कि ताकि अच्छे से समझ में आ जाए तो यहां पर देखिए 28 पदादिकारियों की राजसो बिभाग में की गई परति निउक्ती अब यहां पर पूरी जानकारी पहले देख लिए बिहार परसासनिक सेवा बिप्रिशे ने 28 पदादिकारियों की सेवा राजस्वेवं भूमी सुधार विभाग में परति नियुक्ति के आधार पर बहाल की गई है लोगों का नियोजन हो इसके लिए यहां पर 28 पदादिकारियों का परति नियुक्ति किया गया है इनकी सेवा केवल एक दिन यानि कि 8 सितंबर के लिए ही विभाग को सौपी गई है यह 8 सितंबर के लिए ही यहां पर परति नियुक्ति नियुक्ति किया गया है वह निकती मेरे समझ से जो भी है result को तयार करने में जो भी है उस तरह के result को publish करने में जो भी उसमें जो है बाद काम बाकि होगा उसे पूरा कर जो है सारे चीज को clear करने के लिए आइठिंक कि यहां पर जो है